गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं dr Anupama ujwal, government law college SIROHI। आज हम इंटरनेशनल लॉ सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। इंटरनेशनल लॉ में आज हम जो टॉपिक देखने वाले हैं वो है नेशनलिटी, राष्ट्रीयता। इसका पार्ट वन हम आज देखेंगे। इसमें हम देखेंगे कि राष्ट्रीयता को कैसे परिभाषित किया जा सकता है और राष्ट्रीयता का अंतर्राष्ट्रीय विधि में क्या महत्व है। सबसे पहले हम देखेंगे कि नेशनलिटी की डेफिनेशन। फेनविक ने नेशनलिटी की डेफिनेशन दी है। Nationality may be defined as the bond which unites a person to a given state, which constitute his membership in the particular state, which gives him a claim to the protection of the state and which subject him to a obligation created by the law of the state. Fenwick के द्वारा जो राष्ट्रीयता की परिभाषा दी है उसमें फेनविक ने कहा है कि राष्ट्रीयता एक ऐसा बंधन है जो व्यक्ति को राज्य के साथ संबंध करके उसे राज्य विशेष का सदस्य बनाता है एवं उसे राज्य के संरक्षण का अधिकार दिलाता है तथा यह उसका उत्तरदायित्व होता है कि वह राज्य के द्वारा निर्मित कानूनों का पालन करे। तो अगर राष्ट्रीयता को स-, सिंपल भाषा में अगर देखा जाए तो सामान्य तौर पर राष्ट्रीयता जो है वह एक व्यक्ति व राज्य जो है उसके बीच का संबंध होता है और वह राष्ट्रीयता जो है वह उस राज्य विशेष का जहाँ का वह नागरिक है उसका वह सदस्य माना जाता है और उसको इस सदस्यता की वजह से उस राज्य के द्वारा उसके अधिकारों को प्रोटेक्ट किया जाता है और इसी के साथ इसके ऊपर यह रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उस राज्य के द्वारा जितने भी निर्मित कानून है या नियम है वह उसका पालन करेगा, उसके लिए वह एक बंधनकारी माना जाता है। तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रीयता एक व्यक्ति और राज्य के बीच का संबंध है जो उसके अधिकारों को प्रोटेक्शन करने के लिए दिया जाता है और उनके ऊपर उत्तरदायित्व उत्पन्न करता है। फिर है international importance of nationality. Nationality is a principle linked between individual and international law. राष्ट्रीयता का अंतर्राष्ट्रीय क्या महत्व है? राष्ट्रीयता व्यक्तियों व अंतर्राष्ट्रीय विधि के मध्य की कड़ी है। सामान्य तौर पर राष्ट्रीयता जो होता है वह एक व्यक्ति किसी राष्ट्र की राष्ट्रीयता प्राप्त करता है और उस राष्ट्रीयता प्राप्त करने की वजह से उसके ऊपर अंतर्राष्ट्रीय विधि के अंतर्गत कुछ ऑब्लिगेशंस या कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज डाली जाती है। सामान्य तौर पर माना जाता है, as pointed out by the Stark, the law relating to the nationality have following importance under international law. Stark के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय, अ, अंतर्राष्ट्रीयता के निम्न महत्व है। तो सामान्य तौर पर अगर देखा जाए तो पहला जो महत्व है राष्ट्रीयता का अंतर्राष्ट्रीय विधि में, उसमें सबसे पहला है the protection of rights of diplomatic agents are the consequence of nationality. राजनयिक प्रतिनिधियों के संरक्षण का अधिकार राष्ट्रीयता का ही परिणाम है। अगर राष्ट्रीयता का अंतर्राष्ट्रीय विधि में महत्व देखा जाए तो उसका सबसे पहला जो एग्जाम्पल है वो है राजनीतिक दूत। जो राजनीतिक दूत जो विदेशों में स्थापित किए गए हैं या राजनीतिक दूतावास जो विदेशों में स्थापित किए गए हैं, वहाँ पर जो राजनीतिक प्रतिनिधि का अपॉइंटमेंट होता है उस राष्ट्रीयता का ही परिणाम स्वरूप है कि उनको कुछ प्रिविलेजेस दिए जाते हैं, अधिकार दिए जाते हैं, क्योंकि वह सामान्य तौर पर उस देश का प्रतिनिधित्व कर रहा है जिसका वहाँ पर दूतावास की स्थापना की गई है, और वह दूतावास में जो राजनीतिक प्रतिनिधि है वह उस राष्ट्रीयता को बिलोंग करता है जिस राज्य का दूतावास वहाँ स्थापित किया गया है। सेकंड है, if a state does not prevent offence of its national or allow them to commit such harmful acts as might affect other state, then such state shall be responsible for the acts of committed by such a person. यदि कोई राज्य अपनी राष्ट्रीयता वाले किसी व्यक्ति को ऐसे हानिकारक कार्य करने से नहीं रोकता है जिसके प्रभाव से दूसरे राज्य पर किसी भी प्रकार का प्रभाव पड़ता है, तो वह राज्य उस व्यक्ति के कार्यों के लिए दूसरे राज्य के प्रति उत्तरदायी माना जाता है। जब ये एक राज्य की रिस्पॉन्सिबिलिटी मानी जाती है कि जब भी वह किसी व्यक्ति को अपने देश की राष्ट्रीयता प्रदान करता है या नागरिकता प्रदान करता है, तो ऐसी स्थिति में उसकी यह रिस्पॉन्सिबिलिटी मानी जाती है कि उसके द्वारा किए गए कार्य का इफेक्ट उस राज्य पर पड़ता है। तो ऐसी स्थिति में उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मानी जाती है कि उसकी राष्ट्रीयता प्राप्त कोई भी व्यक्ति इस प्रकार का कोई भी कार्य नहीं करे जिससे दूसरे राज्य के किसी भी प्रकार के कानूनों का हनन होता है या किसी भी प्रकार का उसको नुकसान पहुँचता है। अगर कोई भी व्यक्ति जो इस प्रकार का कोई भी कार्य करता है जिसको का प्रभाव दूसरे राज्य पर पड़ता है और वह देश या वह राज्य उसे नहीं रोकता है उस कार्य को करने के लिए, तो ऐसी स्थिति में उसके लिए वह राज्य उत्तरदायी माना जाएगा जिस राज्य का वह राष्ट्रीयता प्राप्त व्यक्ति है। फिर नेक्स्ट है आपका, ordinarily state do not refuse to take a person of their nationality. By nationality we may mean loyalty towards the particular state. सामान्यतः राज्य अपनी राष्ट्रीयता वाले व्यक्ति को वापस लेने से इनकार नहीं कर सकता है। अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी दूसरे देश में किसी भी प्रकार का कोई भी क्राइम करता है तो ऐसी स्थिति में राज्य उससे मना नहीं कर सकता है। राज्य अपनी राष्ट्रीयता प्राप्त व्यक्ति को लेने के लिए उत्तरदायी माना जाता है, वह उससे इनकार नहीं कर सकता है। फिर है nationality may also means that a national of a state may be compelled to do military service for the state. राष्ट्रीयता से तात्पर्य जो है स्वामी भक्ति से भी होता है। अतः राष्ट्रीयता का एक गुण यह भी होता है कि व्यक्ति अपनी राष्ट्रीयता वाले देश में सैनिक सेवा करने के लिए बाध्य माना जाता है।
तो ऐसी स्थिति में अगर कोई भी व्यक्ति किसी राष्ट्र का राष्ट्रीयता प्राप्त व्यक्ति है तो ऐसी स्थिति में अगर राष्ट्र उससे सैनिक सेवा लेना चाहता है तो ऐसी स्थिति में वह उसे देने से मना नहीं कर सकता है, वह सैनिक सेवा के लिए बाध्यकारी माना जाता है। फिर है yet another effect of nationality is that state confirm state can refuse to extradite its own nationals. राष्ट्रीयता का एक यह भी प्रभाव होता है कि कोई भी राज्य अपनी राष्ट्रीयता वाले व्यक्ति का प्रत्यर्पण करने से इनकार करने का अधिकारी होता है। अगर उसके साथ ही राष्ट्रीयता के बारे में अगर देखा जाता है तो वहाँ एक चीज़ इंपॉर्टेंट यह भी होता है कि जब दो या दो से अधिक राष्ट्रों के बीच में किसी भी प्रकार की प्रत्यर्पण की संधि की गई होती है तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को जो उस दूसरे देश में किसी भी प्रकार का कोई भी अपराध कर कर आया है तो ऐसी स्थिति में उस अपराधी को, उस देश को जहाँ पर उसने अपराध किया है, उसे सुपुर्द करना, अगर उन दो देशों के मध्य इस प्रकार की संधि हुई हुई है तो वह उसे सुपुर्द करता है। परंतु ये वाला जो नियम है, वह राष्ट्र, नागरिक पर लागू नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में अगर कोई भी राज्य जिसे उसने अपनी राष्ट्रीयता प्रदान की है, उसके द्वारा अगर किसी भी प्रकार का कोई भी अपराध दूसरे देश में कर कर आया है तो वह प्रत्यर्पण उसे देने से इनकार कर सकता है। अपने व्यक्ति की राष्ट्रीयता वाले व्यक्ति को प्रत्यर्पण करने से इनकार करने का अधिकारी माना जाता है। फिर the according to the practice of large number of state during war, enemy character is determined on the basis of nationality. बहुत से राज्यों के व्यवहार के अनुसार ही युद्ध के समय शत्रु रूपता राष्ट्रीयता के आधार पर ही निर्धारित होती है। तो सामान्य तौर पर राज्यों के व्यवहार के आधार पर ही युद्ध के समय उनकी शत्रु रूपता राष्ट्रीयता के आधार पर निर्धारित की जाती है कि युद्ध के समय कौन से राष्ट्रीयता प्राप्त जो व्यक्ति है वह शत्रु राष्ट्र के व्यक्ति माने जाएँगे। इसका निर्धारण भी राष्ट्रीयता के आधार पर ही निर्धारित किया जाता है। और लास्ट जो है state frequently exercise jurisdiction over criminal and other matter over the person of their nationality. बाह्य प्रादेशिकता के सिद्धांत के अनुसार राज्य अपनी राष्ट्रीयता वाले व्यक्ति के ऊपर आपराधिक तथा अन्य मामलों का क्षेत्राधिकार रखता है। तो सामान्य तौर पर अगर कोई भी व्यक्ति अपने देश में किसी भी प्रकार का कोई भी क्राइम करके दूसरे देश में भाग जाता है तो ऐसी स्थिति में बाह्य प्रादेशिकता के सिद्धांत के आधार पर वह राज्य उस व्यक्ति को जिसके पास उस राज्य की राष्ट्रीयता है उसके ऊपर वह आपराधिक व अन्य मामलों में क्षेत्राधिकार रखता है और उसके विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए वह प्रत्यर्पण की डिमांड कर सकता है। तो ये राष्ट्रीयता के कुछ इम्पोर्टेंट महत्व है जो राष्ट्रीयता प्राप्त होने की वजह से उसे अंतर्राष्ट्रीय विधि में उसे ये कुछ चीज़ें हैं जिनके आधार पर हम देखते हैं कि राष्ट्रीयता का महत्व जो है अंतर्राष्ट्रीय विधि में माना जाता है। इसी के साथ आज हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। नेक्स्ट जो इसका पार्ट सेकंड होगा उसमें हम देखेंगे कि राष्ट्रीयता कैसे प्राप्त की जा सकती है और राष्ट्रीयता से कैसे खत्म हो जाती है या राष्ट्रीयता से कब समाप्त माना जाएगा। Thank you.